Hello my dear friends, मैं विवेक कुमार रोजाना की तरह लेकर उपस्थित हूँ today current affairs GK MCQs. साथियों, आज 27 मई 2020 वार बुधवार के करंट अफेयर की हम बात करते हैं। मेरे प्यारे साथियों, वीडियो पूरा देखें, Complete Video देखें, क्योंकि हर क्वेश्चन में आपको एक इम्पोर्टेंट वर्ड मिलेगा जो कि उस क्वेश्चन का रिलेटेड ही नहीं अपितु आपकी बैकबोन जो है उसको भी कवर करेगा। साथियों, रोजाना की तरह लास्ट डे का क्वेश्चन हम पहले बात करते हैं, उसके बाद आज के करंट अफेयर की हम बात करते हैं। तो पहले बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे में हमने क्या क्वेश्चन पूछा था लास्ट डे। तो साथियों, हमने लास्ट डे क्वेश्चन पूछा था कि भारतीय रेलवे ने डब्ल्यू ए जी ट्वेल्व नाम से भारत लोकोमोटिव में निर्मित प्रथम बारह हज़ार एच पी हॉर्स पावर विद्युत का परिचालन किया है। उस कंपनी का नाम क्या है जिसने लोकोमोटिव का निर्माण किया था? Option A Chittaranjan locomotive works, option B Bharat heavy electricals limited, option C Madhepura electric locomotive private limited और option D diesel locomotive works. और मेरे प्यारे साथियों, हमने इसका आंसर आपको Comment box में डालने के लिए बोला था। साथियों, हमारे जो ये क्वेश्चन था, इस क्वेश्चन का लास्ट डे जो हमने क्वेश्चन पूछा था, इसका आंसर क्या था? तो आंसर था option C Madhepura electric locomotive private limited, जो कि बिहार में स्थित है। साथियों, इसी में बारह हजार हॉर्स पावर के विद्युत परिचालन का निर्माण किया गया। भारतीय रेलवे ने इसे क्या नाम दिया? डब्ल्यू ए जी ट्वेल्व। साथियों, यह जो इंजन है इसके कुछ पिक्स, कुछ फोटोज हमने डाली है। यह इंजन कुछ इस प्रकार से दिखता है, यानी कि यह मेड इन इंडिया लोकोमोटिव है। और इसको जो नंबर दिया वो कितना दिया है? छः हज़ार, सॉरी, छः सौ सत्ताईस, सिक्स डबल जीरो टू सेवन। इस लोकोमोटिव को दीनदयाल उपाध्याय स्टेशन, यानी कि मुगल सराय जंक्शन जिसे कहा कहते थे, उसका नाम बदल दिया गया है दीनदयाल उपाध्याय स्टेशन। उत्तर प्रदेश से शिवपुर तक अपनी पहली बारह हजार हॉर्स पावर की जो क्षमता है उसका परिचालन किया।
इसको जो बनाने का था वो Madhepura electric locomotive private limited factory Bihar ने निर्मित किया, बनाया, जिसमें फ्रांसीसी दिग्गज एटलसोम के चौहत्तर परसेंट शेयर और आईआर इंडियन रेलवे के 26 परसेंट शेयर हैं, जो कि इन दोनों का संयुक्त उद्गम है। तो ये था हमारा लास्ट डे का क्वेश्चन, जिसका आंसर क्या था? Option C Madhepura electric locomotive private limited. हमेशा अपना बेस्ट करो, हमेशा अपना बेस्ट करो। जो तुम अभी बोते हो उसकी फसल बाद में काटते हो। सब्र का फल मीठा होता है। हमने अभी बोया, उसे सींचा, उस पर अपना बेस्ट से बेस्ट वर्क किया, तभी हमें तो फसल मिली। उसी तरह इंसान को अपना बेस्ट करते रहना चाहिए। और इसी बेस्ट करने की कड़ी में आइए शुरू करते हैं आज का हमारा करंट अफेयर्स जी के क्वेश्चन संख्या फर्स्ट से। हर साल विश्व स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस यानी कि इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रंस डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 20 मई को, ऑप्शन बी 25 मई को, ऑप्शन सी 30 मई को और ऑप्शन डी 25 जून को। साथियों, हर साल अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस यानी कि इंटरनेशनल मिसिंग डे मनाया जाता है और यह मनाया कब जाता है? 25 मई को। ऑप्शन बी राइट आंसर है 25 मई। यह जो दिन है उन गुमशुदा बच्चों के लिए मनाया जाता है जो किसी तरह अपने घर पहुंच चुके हैं, उन लोगों को याद रखने के लिए जो अपराध के शिकार हैं और उन लोगों की तलाश करने के प्रयास जारी रखने के लिए जो अभी भी लापता है, उनके लिए इस दिन को मनाया जाता है। जो 25 मई है, 25 मई का जो व्यापक दिन है, इसको व्यापक रूप से missing children's day, forget me not flower प्रतीक के रूप में भी जाना जाता है। साथियों, हर साल लाखों करोड़ों बच्चे, लाखों बच्चे लापता हो जाते हैं, उन्हें अगवा कर लिया जाता है या उन्हें मार दिया जाता है। तो इस तरह से जो बच्चे गायब हो जाते हैं, उन बच्चों को गायब होने के, के लिए ये दिन मनाया जाता है। साथियों, बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस की। तो अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस इस दिन को मनाए जाने की घोषणा कब हुई थी? वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में अमेरिकी राष्ट्रपति रोनाल्ड रीगन द्वारा की गई थी। उस समय के राष्ट्रपति जो थे, वर्तमान में तो डोनाल्ड ट्रंप है। वर्ष 2001 में 25 मई को international centre for missing and supplied children यानी कि ICMEC missing children Europe और यूरोपीय आयोग के संयुक्त प्रयास पर औपचारिक रूप से अंतर्राष्ट्रीय मिसिंग चिल्ड्रंस डे के रूप में पहली बार मान्यता मिली थी। आईसीएमईसी की बात करें तो इसका मुख्यालय यूएस के वर्जीनिया के अलेक्जेंड्रिया में और इसके वर्तमान अध्यक्ष है doctor Franz B Hammer. Next question संख्या दो, पेशेवर पहलवान हाना किमुरा का निधन हो गया है। हाना किमुरा किस देश की पहलवान थी? ऑप्शन ए फ्रांस की, ऑप्शन बी चीन की, ऑप्शन सी जापान की और ऑप्शन डी इटली की। तो मेरे प्यारे साथियों, हाना किमुरा जिनका कि निधन हो गया है वो एक पेशेवर पहलवान थी और पहलवान कहाँ की थी? तो साथियों बता दीजिए, यह थी जापान की। Option C right answer Japan. Hana Kimura जो है उन्होंने 2016 में जापान प्रो रेसलिंग यानी कि जेडब्ल्यूपी जूनियर प्लेट में अपना पहला खिताब जीता और 2019 में स्टारडम में शामिल हुई। हाना किमुरा नेटफ्लिक्स के टेरेस हाउस शो में निभाई अपनी भूमिका के बाद से ऑनलाइन धमकियों का शिकार बन गई थी और अब उनका निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या तीन, भारत ने युगांडा पीपल्स डिफेंस फोर्सेस यूपीडीएफ को किस नाम का वार गेम सेंटर सौंप दिया है? Option A India, option B Bharat, option C Hindustan और ऑप्शन डी सिंधु। साथियों अभी हाल ही में भारत ने युगांडा पीपल्स डिफेंस फोर्सेस यानी कि यूपीडीएफ को एक वार गेम सेंटर सौंपा है और इस वार गेम सेंटर का नाम क्या है? इंडिया। ऑप्शन ए इंडिया नाम का वार गेम सेंटर भारत ने युगांडा पीपल्स डिफेंस फोर्सेस को सौंपा है। इसके बारे में बात की जाए, इस war game centre India war game centre के बारे में बात की जाए तो साथियों Indian military advisory and training team के साथ मिलकर इंडियन एसोसिएशन युगांडा द्वारा अत्याधुनिक सैन्य प्रशिक्षण सुविधा केंद्र यूपीडीएफ को सौंप दिया गया है। युगांडा गणराज्य के वर्तमान राष्ट्रपति जनरल योवेरी कागुटा मुसेवेनी ने इसका उद्घाटन किया है। इंडिया जो वार गेम सेंटर है इसका उद्घाटन किया है। इसके अलावा यह सैन्य दल द्वारा यानी कि भारतीय सैन्य द्वारा परिकल्पित किया गया था और इसे विभिन्न जिलों में लगाया जाएगा। भारतीय मूल के युगांडा वासियों ने वार गेम सेंटर की स्थापना के लिए स्वैच्छिक योगदान दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या चार, निम्न में से किस सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति ने नई दिल्ली में भारतीय विवाद समाधान केंद्र यानी कि Indian dispute resolution centre IDRC का उद्घाटन किया है? ऑप्शन ए न्यायमूर्ति ए के सीकरी, ऑप्शन बी न्यायमूर्ति बी एस केहर, ऑप्शन सी न्यायमूर्ति एच जे कानिया और ऑप्शन डी न्यायमूर्ति दीपक मिश्रा। साथियों, नई दिल्ली में भारतीय विवाद समाधान केंद्र यानी कि इंडियन डिस्प्यूट रेसोल्यूशन सेंटर का उद्घाटन किया गया है और यह उद्घाटन किया है सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश और न्यायमूर्ति किसने? न्यायमूर्ति ए के सीकरी ने। ऑप्शन ए राइट आंसर है, न्यायमूर्ति ए के सीकरी ने इसका उद्घाटन किया है। साथियों, इसकी बात की जाए कि यह जो है वार गेम सॉरी भारतीय विवाद समाधान केंद्र की बात की जाए तो भारतीय विवाद समाधान केंद्र आखिर है क्या? तो यह जो समाधान केंद्र है, यह केंद्र सरकार ने पूरी तरह से कागज रहित विवाद समाधान वातावरण प्रदान करने के लिए उठाया है। इसके अलावा केंद्र अपने ई मध्यस्थता, ई मेडिटेशन और ई सुलह सॉफ्टवेयर पोर्टल के माध्यम से ई वैकल्पिक विवाद समाधान अल्टरनेट डिस्प्यूट रिसोल्यूशन एडीआर के रूप में ऑफलाइन सुविधा भी प्रदान करेगा। केंद्र के जो मध्यस्थता पैनल में सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश, उच्च न्यायालय, जिला अदालतें, वरिष्ठ अधिवक्ता, पूर्व नौकरशाह और अन्य शामिल हैं। सॉफ्टवेयर जो है वो दावा याचिकाओं की ई फाइलिंग के लिए 24 घंटे 7 दिन सुविधाएं प्रदान करेगा। पंजीकरण और प्रशासनिक शुल्क के लिए ई पेमेंट, पार्टी को ई नोटिस जारी करना, प्रमाणित वीसी प्लेटफॉर्मों पर वर्चुअल सुनवाई, सुरक्षित निकलने वाले कमरों में आभासी बैठकों के विकल्प के साथ वर्चुअल मीटिंग्स करना, तब कार्रवाई चल रही हो। इन सब के बारे में इस सॉफ्टवेयर के द्वारा, इस भारतीय विवाद समाधान केंद्र के द्वारा सॉल्यूशन मिलता रहेगा। आईडीआरसी के अध्यक्ष है मेयर एस राठी और प्रमुख कार्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या पाँच, निम्नलिखित में से किस देश की टेनिस खिलाड़ी जेमी हैम्पटन ने पेशेवर टेनिस से संन्यास की घोषणा की है? ऑप्शन ए चीन की, ऑप्शन बी युगोस्लाविया की, ऑप्शन सी फ्रांस की और ऑप्शन डी अमेरिका की। तो साथियों मेरे टेनिस खिलाड़ी जेमी हैम्पटन किस देश की खिलाड़ी हैं? अमेरिका की। ऑप्शन डी राइट आंसर, यानी कि अमेरिकी खिलाड़ी जो जेमी हैम्पटन है उन्होंने संन्यास की घोषणा की है। साथियों जेमी हैम्पटन की बात की जाए तो जेमी हैम्पटन विश्व के टॉप 25 खिलाड़ियों में शामिल रही है।
और छः साल पहले अपना आखिरी आधिकारिक मैच खेला था, जब वह दुनिया में चौबीसवें स्थान पर रही थी। यह दाएं हाथ के खिलाड़ी को तब कई चोटें लगी थी, जिसके कारण यह वह 2014 में ऑकलैंड में एएसबी क्लासिक के सेमीफाइनल में वीनस विलियम्स के खिलाफ नहीं खेल पाई थी। इसके अलावा जेमी हैम्पटन डब्ल्यूटीए युगल फाइनल में अन्ना टटीस्विली के साथ पहुंचकर उपविजेता रही थी तथा उन्होंने अपने पेशेवर टेनिस कैरियर के दौरान पांच अंतर्राष्ट्रीय टेनिस फेडरेशन खिताब भी अपने नाम किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या छः, हर साल विश्व स्तर पर विश्व थायराइड दिवस यानी कि वर्ल्ड थायराइड डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 25 मई को, ऑप्शन बी 25 जून को, ऑप्शन सी 25 अप्रैल को, ऑप्शन डी 25 मार्च को। तो मेरे प्यारे साथियों, विश्व थायराइड दिवस यानी कि वर्ल्ड थायराइड डे कब मनाया जाता है? 25 मई को। ऑप्शन ए राइट आंसर 25 मई। साथियों, ये दिन हर साल मनाया जाता है और इस दिन को मनाए जाने का मुख्य उद्देश्य क्या है? मुख्य उद्देश्य थायराइड के बारे में जागरूकता फैलाना और थायराइड रोगों की रोकथाम और उपचार के बारे में जानना, ये इसका मुख्य उद्देश्य है। साथियों, बात करते हैं विश्व थायराइड दिवस की, तो यह दिन वर्ष 2008 में यूरोपीय थायराइड एसोसिएशन एटीए और अमेरिकन थायराइड एसोसिएशन एटीए के नेतृत्व में अभियान के रूप में शुरू किया गया था, जिसके बाद इसे लेटिन अमेरिकन थायराइड सोसाइटी और एशिया ओशियाना निया थायराइड एसोसिएशन एओटीए के साथ मिलकर रोगियों के थायराइड रोग और डॉक्टर और उनके इलाज करने वाले चिकित्सक के लिए मनाया जाने लगा है। साथ ही बात करते हैं कि आखिरकार थायराइड है क्या, थायराइड है क्या, व्हाट इज थायराइड. तो थायराइड की बात की जाए तो थायराइड जो है वो एक रोग है जो कि मनुष्यों में होता है और मनुष्यों में कहाँ होता है, गल यानी कि किस में होता है, गले में। ये एक गले का रोग है। थायराइड किसकी कमी से होता है? आयोडीन की कमी से। इसके बारे में हम बात करें तो साथियों, थायराइड तितली के आकार का एक ग्रंथि है जो गर्दन के निचले हिस्से में स्थित इंडोक्राइन ग्रंथि में होती है, जो गले में टी थ्री थायरोक्सिन और टी फोर ट्राइडोथायरोनाइन का निर्माण करती है। और थायराइड ग्रंथि शरीर में थायराइड उत्तेजक हार्मोन टी एस एच नामक जो हार्मोन बनाती है, उससे शरीर की एनर्जी, प्रोटीन उत्पादन और दूसरे हार्मोन के प्रति होने वाली संवेदनशीलता को नियंत्रित करती है। थायराइड हार्मोन जो है, जो है इसकी कमी से वजन बढ़ने लगता है, जिसको हाइपोथायराइडिज्म कहते हैं, और थायराइड हार्मोन में वृद्धि हाइपरथायराइडिज्म का कारण बनती है। आहार में यानी कि खाने पीने में उचित आयोडीन का स्तर बनाए रखना और कच्ची गाइट्रोजेनिक सब्जियों को के उपयोग से सीमित करना थायराइड रोगों से बचने में मददगार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सात, भारतीय नौसेना ने सांस लेने में सक्षम अभिनव कपड़े से एक नई पीपीई किट तैयार की है।
इस पीपीई किट को भारतीय नौसेना ने क्या नाम दिया है? Option A antiseptic, option B सुरक्षा, ऑप्शन सी नवरक्षक और ऑप्शन डी समाधान। साथियों, भारतीय नौसेना ने एक सांस लेने में सक्षम अभिनव कपड़े से एक नई पीपीई किट तैयार की है और इस पीपीई किट का नाम क्या दिया है? नवरक्षक। ऑप्शन सी राइट आंसर है नवरक्षक। साथियों, इस पीपीई किट के बारे में बात की जाए तो यह पीपीई किट कोविड उन्नीस महामारी से लड़ने में काम करने वाले स्वास्थ्य कर्मचारियों को बहुस्तरीय कवर पहनने वाले पीपीई की तुलना में आराम प्रदान करेगी, जो रोगियों का गर्म और नमी की स्थिति में बारह-बारह घंटे इलाज करते हैं, उनके लिए कारगर सिद्ध होगी। इस मटेरियल की, जो ये पीपीई किट का मटेरियल है, इस मटेरियल की ब्रेथेबिलिटी को इस प्रकार समझा जा सकता है कि इसमें जल वाष्प को निकलने देने और पानी को अंदर आने से रोकने की क्षमता है। यह जो पीपीई किट है, इस पीपीई किट को अर्नब घोष द्वारा बनाया गया है और बनाया कहाँ गया था? मुंबई में इंस्टीट्यूट ऑफ नेवल मेडिसिन के इनोवेशन सेल के naval medical specialist surgeon lieutenant commander Arnab Ghosh द्वारा इसको बनाया गया है। और पीपीई ने सिंथेटिक रक्त प्रवेश प्रतिरोध परीक्षण सिक्स बाई सिक्स, भारत सरकार का न्यूनतम स्कोर कितना है? सोलह बाई थ्री और उससे अधिक I S O सोलह हज़ार छः सौ तीन मानक के अनुसार बड़े पैमाने पर उत्पादन के लिए प्रमाणित और नैदानिक कोविड उन्नीस स्थितियों में उपयोग किए जाने का टेस्ट पास किया है इस किट ने। साथियों, जो किट है ये इस समय कोरोना वायरस यानी कि जो भयंकर या लाइलाज जो बीमारी होती है उनके संक्रमण से बचाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या आठ, निम्नलिखित में से किस राज्य की खुडोल पहल को कोविड उन्नीस महामारी से निपटने की समावेशी लड़ाई के लिए शीर्ष दस वैश्विक पहलों में सूचीबद्ध किया गया है? ऑप्शन ए असम की, ऑप्शन बी मेघालय की, ऑप्शन सी मणिपुर की और ऑप्शन डी नागालैंड की। तो साथियों, इसका राइट आंसर क्या है? खुडोस पहल किस राज्य की है? मणिपुर की। Option C right answer Manipur की। तो मणिपुर की खुडोल पहल को कोविड उन्नीस महामारी से निपटने की समावेशी लड़ाई के लिए शीर्ष दस वैश्विक पहलों में सूचीबद्ध किया गया है और इस पहल को शीर्ष दस वैश्विक पहलों में शामिल United Nation secretary general on youth द्वारा किया गया है। साथियों, बात की जाए खुडोल पहल की, तो खुडोल पहल को इम्फाल स्थित एनजीओ या आल द्वारा शुरू किया गया है। खुडोल पहल के जरिए L G B T Q L समुदाय, एच I we से प्रभावित लोगों, दैनिक मजदूरी कमाने वाले बच्चों और किशोरों के भोजन, स्वास्थ्य और स्वच्छता आवश्यकताओं की पूर्ति को आपूर्ति को सुनिश्चित किया जा रहा है।
ये लोगों द्वारा जुटाए कोष की वाली पहल है, जिसने लगभग 2000 परिवारों और व्यक्तियों की बुनियादी जरूरतों को पूरा करने के लिए 100 स्वयं सेवकों का एक नेटवर्क तैयार किया है। साथियों, बात करते हैं एनजीओ या ऑल की। तो एनजीओ याओल इम्फाल आधारित एनजीओ है और इसकी स्थापना इसे वर्ष 2017 में मानसिक स्वास्थ्य कार्यशालाओं के आयोजन के लिए स्थापित किया गया था और इसका संस्थापक है सदम हन बंग। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 9, भारत की दवा नियामक प्रणाली के सुधार के लिए सरकार ने विशेषज्ञों की उच्च स्तरीय समिति का गठन किया है। इस समिति के अध्यक्ष कौन है? Option A Smriti Irani, sorry Smriti Bharti, option B Rajesh Bhushan, option C Balram Banjara और ऑप्शन डी स्मिता पाटिल। तो मेरे प्यारे साथियों, भारत की दवा नियामक प्रणाली की जो समिति है उसके अध्यक्ष कौन है? Rajesh Bhushan. Option B right answer, Rajesh Bhushan इस समिति के अध्यक्ष हैं। और इस समिति का जो गठन का उद्देश्य है, यह जो भारतीय दवा की दवा नियामक प्रणाली की जो समिति है, सुधार समिति का जो गठन है, इसका उद्देश्य कोरोना वायरस संक्रमण के खतरे का सामना करते हुए दवाओं की स्वीकृति प्रक्रिया, अनुसंधान और टीका विकास को गति देना है। नेक्स्ट और आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन संख्या 10, रक्षा मंत्री ने सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यमों यानी कि एमएसएमई के ई कॉन्क्लेव की अध्यक्षता की है। वर्तमान में रक्षा मंत्री कौन है? Option A Rajnath Singh, option B Nirmala Sitharaman, option C Amit Shah और ऑप्शन डी पीयूष गोयल। तो साथियों, भारत के वर्तमान में रक्षा मंत्री Rajnath Singh, option A right answer है राजनाथ सिंह। साथियों, रक्षा मंत्री ने सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यमों को ई कॉन्क्लेव की अध्यक्षता की और इस अध्यक्षता के दौरान रक्षा मंत्री ने इस कॉन्क्लेव के दौरान ग्लोबल कोरोना वायरस कोविड उन्नीस महामारी के खिलाफ राष्ट्र की लड़ाई में society of Indian defence manufacturers और अन्य सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यमों द्वारा निभाई गई भूमिका की सराहना की। साथियों, बात की जाए इस कॉन्क्लेव की, तो ये कॉन्क्लेव जो है एमएसएमई के ई कॉन्क्लेव का वर्चुअल सम्मेलन रक्षा उत्पादन विभाग, भारतीय उद्योग परिसंघ और भारतीय रक्षा निर्माताओं के संगठन द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया गया था। इस ई कॉन्क्लेव को business continuity for MSMEs in defence and aerospace sector के विषय पर आयोजित किया गया था। इस कॉन्क्लेव में 800 से अधिक डिफेंस एमएसएमई इकाइयों ने हिस्सा लिया था। तो साथियों, ये थे आज के हमारे करंट अफेयर्स के 10 क्वेश्चन और हम बात करते हैं आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो साथियों, आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है कि निम्न में से किस राज्य की सरकार ने सबको रोजगार मिलेगा नामक योजना का उद्घाटन किया है? Option A Rajasthan, option B Uttar Pradesh, option C Madhya Pradesh, option D Gujarat. मेरे प्यारे साथियों, इस क्वेश्चन का आंसर आपको Comment box में देना है। 24 आवर्स के लिए हम वेट करेंगे क्योंकि 24 आवर्स बाद हमारा नेक्स्ट डे का करंट अफेयर्स डल जाएगा। तब तक आप आंसर दीजिए, वीडियो पूरा देखें, वीडियो कंप्लीट देखें, वीडियो देखने में कंजूसी ना करें। और वीडियो यदि आपको अच्छा लगा है तो लाइक बटन पर क्लिक करें और साथ ही साथ इस वीडियो का PDF डाउनलोड करें। PDF डाउनलोड करने का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमारे YouTube channel UV competitions को सब्सक्राइब कीजिए। जब आप यहाँ तक आई गए तो सब्सक्राइब का बटन पर क्लिक कीजिए। और मेरे प्यारे साथियों, स्टे होम बी सेफ, घर पर रहे, सुरक्षित रहे, कोरोना वायरस महामारी से बचें। Thank you so much, धन्यवाद। आपका दिन।